हेलो दोस्तों, welcome to my new video. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हमारे पेट के दाईं ओर ऊपर की तरफ यानी कि इस वाले हिस्से में पेट दर्द क्यों होता है, उसके कौन-कौन से कारण होते हैं, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। और साथ ही साथ हम देखेंगे कि इस वाले भाग में हमारे कौन-कौन से ऑर्गन्स आए हुए होते हैं और साथ ही साथ उसके कौन-कौन से ऐसे डिजीज होते हैं जिसकी वजह से हमें यह पेट दर्द होता है। तो दोस्तों पेट दर्द को समझने के लिए हमारे मेडिकल टर्म में पेट को चार भाग में डिवाइडेड किया जाता है, right upper quadrant, left upper quadrant, right lower quadrant और लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट। यानी कि ये चार भाग में डिवाइडेड किया जाता है आसानी से किसी भी डिजीज़ को समझने के लिए और उसकी जो जड़ को समझने के लिए इस चार भाग में डिवाइडेड किया जाता है। तो दोस्तों हम इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ राइट अपर क्वाड्रेंट जो वाला जो हिस्सा होता है उसमें कौन-कौन से ऑर्गन्स होते हैं और उससे इसके एसोसिएटेड कौन-कौन से ऐसे डिजीज़ होते हैं, कौन सी बीमारी होती है जिसकी वजह से ये दर्द होता है, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करते हैं। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जो राइट अपर क्वाड्रेंट होता है उसमें कौन-कौन से ऑर्गन्स होते हैं, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं तो जो राइट क्वाड्रेंट होता है इसमें सबसे जो ज़्यादा जो पार्ट कवर करता है वो होता है हमारा लीवर। ओके, तो ये जो हमारा लीवर हो गया और लीवर के जस्ट नीचे हमारा होता है गोल ब्लेडर। ये दो ऑर्गन यहाँ पर सबसे ज़्यादा किसी भी दर्द के लिए सबसे ज़्यादा पॉजिटिव जो ये दो ऑर्गन होते हैं। ओके, इसके साथ साथ हमारे जो राइट अपर क्वाड्रेंट में कौन-कौन से ऑर्गन्स होते हैं, हमने बात करी लीवर और गोल ब्लेडर के बारे में बात करी और साथ ही साथ होता है हमारा डिओडिनम। डिओडिनम यानी कि हमारा जो स्टमक यहाँ पर पूरा होता है और स्टमक के बाद हमारा इंटेस्टाइन शुरू होता है और इंटेस्टाइन का सबसे पहला पार्ट होता है हमारा डिओडिनम। इसके बाद आता है राइट किडनी। राइट किडनी जो होती है वो जस्ट हमारे लीवर के पीछे होती है। ओके, इसके बाद आता है पेंक्रियास, जो कि हमारे डिओडिनम के जो सेकंड पार्ट ऑफ डिओडिनम होता है वहाँ से हमारा जो पेंक्रियास शुरू होता है उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। ओके, इसके बाद आता है हमारा ट्रांसवर्स कोलन और राइट एड्रिनल ग्लैंड। ये सब जो ऑर्गन्स होते हैं वो हमारे यहाँ पर राइट अपर क्वाड्रेंट में आए हुए होते हैं और इसी ऑर्गन में जब भी कोई रोग होता है या फिर बीमारी होती है इसकी वजह से हमें इस जगह पर पेन देखने को मिलता है। ओके, तो इसमें कौन-कौन से ऐसे डिजीज़ होते हैं इसके बारे में भी हम बात करते हैं। दोस्तों जैसे कि आपने पिछली वाली जो फिगर होती है उसमें आपने देखा कि यहाँ पर कौन-कौन से ऑर्गन्स होते हैं, तो यहाँ पर हम आपको अच्छे से दिखाते हैं कि यहाँ पर कौन-कौन से ऑर्गन होते हैं जिसके वो आप जिसकी वजह से आप यहाँ पर से अच्छे से समझ सके। ओके, तो ये यहाँ पर हमारा पेट था और इसमें हमने चार भाग में डिवाइडेड किया था और यहाँ पर ये होता है हमारा राइट अपर क्वाड्रेंट। ओके, तो इसको कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पर होता है हमारा सबसे लीवर होता है, लीवर के जस्ट नीचे होता है हमारा गोल ब्लेडर और यहाँ पर होता है हमारा स्टमक और यहाँ से हमारा सेकंड पार्ट ऑफ डिओडिनम शुरू होता है जो कि यहाँ पर इस वाले राइट अपर क्वाड्रेंट में आता है। और ये जो हमारा सेकंड पार्ट ऑफ डिओडिनम होता है यहाँ से हमारा होता है पेंक्रियास स्टार्ट। ओके, तो ये जो वाला पार्ट होता है वो होता है हमारा हेड ऑफ पेंक्रियास। ओके, तो ये जो ऑर्गन होते हैं वो हमारे होते हैं राइट अपर क्वाड्रेंट में। ओके, और जो भी यहाँ पर पेट दर्द का कारण होगा वो कारण होगा अगर इस जो डिजीज़ होते हैं या ये जो सारे डिजीज़ होते हैं इसमें कुछ बीमारी है या फिर इसमें कुछ डिफॉर्मिटीज़ आई होती है तो इसकी वजह से ही हमें यहाँ पर राइट अपर quadrant में यानी कि दाई पसली के नीचे यहाँ पर हमें दर्द देखने को मिलता है। ओके, तो दोस्तों सबसे पहला जो मोस्ट कॉमन कारण होता है यहाँ पर पेट दर्द होने का वो होता है हिपेटाइटिस। ओके, तो हिपेटाइटिस का मतलब क्या होता है कि हिपेटाइटिस का मतलब होता है कि हमारा जो लीवर होता है उसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, इसको हम कहते थे हिपेटाइटिस। ये हिपेटाइटिस कई कारणों की वजह से होता है। वायरल हिपेटाइटिस होता है जो कि वायरस का इन्फेक्शन लगने की वजह से होता है। वायरस होता है hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, D. Okay, इन तरह के जो वायरस होते हैं इसकी वजह से भी हमें हिपेटाइटिस होता है। और साथ ही साथ हमें अल्कोहलिक हिपेटाइटिस भी होता है, यानी कि जब भी हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करते हैं तो इसकी वजह से भी हमारे लीवर में इन्फ्लामेशन हो जाता है, यानी कि सूजन आ जाती है, तो इसकी वजह से हम कहते हैं अल्कोहलिक हिपेटाइटिस। तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर पेट दर्द होने की समस्या रहती है। ओके, तो दोस्तों दूसरा जो सबसे मोस्ट कॉमन होता है वो होता है लीवर एब्सेस। ओके, तो यहाँ पर हम जो भी बात करेंगे वो डिजीज़ होंगे लीवर के एसोसिएटेड डिजीज़ होंगे। ओके, तो यहाँ पर दूसरा जो कॉज, जो दूसरा डिजीज़ होता है उसका नाम है लीवर एब्सेस। जो लीवर एब्सेस होता है वो किन कारणों की वजह से होता है? जब भी हमारे लीवर में किसी भी इन्फेक्शन लग जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो लीवर होता है वहाँ पर पस फॉर्म होना स्टार्ट हो जाता है। ओके, यहाँ पर हमें एब्सेस देखने को मिलता है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो राइट अपर quadrant होता है यानी कि दाई पसली के नीचे होता है वहाँ पर दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कि हमारा जो लीवर नॉर्मल लीवर होता है वहाँ पर हमें एब्सेस देखने को मिलता है, यहाँ पर पस फॉर्म होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये होता, ये हो गया हमारा लीवर एब्सेस। तो दोस्तों तीसरी जो कंडीशन वो है वो भी हमारे लीवर के एसोसिएटेड है कि जब भी हमारे लीवर में आउटर ग्रोथ होता है, आउटर ग्रोथ मतलब किसी भी तरह की मालिग्नेंसी होती है, कैंसर कैंसरस कंडीशन हो जाती है हमारे लीवर के बाहर की तरफ, तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर राइट अपर quadrant में यहाँ पर पेन देखने को मिल सकता है। ओके, सबसे पहले बात करें लीवर के सबसे मोस्ट कॉमन जो कॉजेज होते हैं यहाँ पर राइट अपर quadrant में पेन होने के, इसके बारे में। अब हम बात करते हैं कि जो लीवर होता है हमारा लीवर, उसमें बाहर की तरफ एक ट्रांसप्लांट कैप्सूल होती है जिसको वो हमारे लीवर को कवर करती है, जिसको हम कहते हैं ग्लासेंस कैप्सूल। ओके, ये जो ग्लिसेंस कैप्सूल होती है वो हमारे लीवर के चारों ओर यहाँ पर ट्रांस ट्रांसप्लांट तरीके से वो हमारे लीवर को कवर करती है। और जब भी इस और जब भी इस जो कैप्सूल होती है उसमें तनाव आता है, वो स्ट्रेस आउट होते हैं, तो इसकी वजह से भी हमें लीवर के लीवर के एरिया यानी कि जो राइट अपर quadrant होते हैं उसमें पेन देखने को मिलता है। तो अब हम बात करते हैं कि जो ऐसी कौन कौन सी कंडीशन होती है जिसकी वजह से ये जो ग्लिसन्स कैप्सूल होती है वो तनाव में आती है या फिर स्ट्रेस में आती है, जिसकी वजह से हमें ये पेन देखने को मिलता है। ओके दोस्तों सबसे पहली जो कंडीशन होती है जिसकी वजह से हमारी जो ये कैप्सूल होती है वो तनाव में आती है वो होती है कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। ओके, तो दोस्तों हमारी हार्ट और लीवर की एनाटॉमी कुछ इस तरीके से होती है कि जो हमारा हार्ट होता है वो हमारे लीवर से एसोसिएटेड होता है, वो एकदम नज़दीक होता है। तो जब भी हमारा हार्ट में कुछ कंजेशन आएगा या फिर इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होता है तो हमारा हार्ट होता है वो एनलार्ज होता है, और एनलार्ज हार्ट होने की वजह से क्या वो सीधा हमारे लीवर अटैच हो जाता है। और इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे लीवर की जो बाहर की ग्लिसन्स कैप्सूल होती है वो एक ग्लिसन्स कैप्सूल यहाँ पर स्ट्रेस में आ जाती है, और इसकी वजह से हमारा जो पेन होता है वो राइट अपर quadrant में देखने को मिलता है। हार्ट हमारा भले ही हमारा लेफ्ट साइड होता है, लेकिन हार्ट के एसोसिएटेड जो पेन होता है वो हमारे राइट अपर quadrant में देखने को मिलता है। तो ये पहली कंडीशन होती है कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। ओके, तो दोस्तों अब हम बात करते हैं दूसरी कंडीशन के बारे में। तो दूसरी कंडीशन होती है हमारा लीवर कैंसर। तो दोस्तों सबसे पहले हमने बात करी थी कि जो लीवर कैंसर आउटर की तरफ होता है तो इसकी वजह से हमें पेन देखने को मिलता है। तो अब हम बात करते हैं कि जो लीवर कैप्सूल होता है, लीवर जो हमारा होता है, अगर लीवर के अंदर हमारे किसी भी तरह से कैंसर प्रोड्यूस हो रहा है या फिर ओवर ग्रोथ हो रही है तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो लीवर होता है वो लीवर का एनलार्जमेंट होता है और एनलार्जमेंट लीवर होने की वजह से क्या होता है कि हमारी जो कैप्सूल्स होती है वो कैप्सूल स्ट्रेस में आते हैं और इसकी वजह से हमें पेन देखने को मिल सकता है। ओके, तो ये हो गया हमारा लीवर कैंसर। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि सबसे पहले हमने बात करी कि लीवर से एसोसिएट डिजीज़ के बारे में। इसके बाद हमने बात करी कि अगर हमारी लीवर की जो कैप्सूल होती है वो अगर स्ट्रेस में आती है या फिर तनाव में आती है तो इसकी वजह से हमें पेन देखने को मिलता है। वो कौन कौन सी डिजीज कंडीशन होती है इसके बारे में बात करी। बात करते हैं कि जो हमारा लीवर होता है उसमें कई सारे हमारे ब्लड सिस्टम्स होती है, ओके, सर्कुलेटरी सिस्टम होती है जिसमें हमारी आर्टरीज होती है और वेन्स होती है। ओके, तो जो हमारा लीवर होता है उसमें दो तरह की वेन्स पाई जाती है वो वो सर्कुलेट करती है। तो एक होती है हमारी हिपेटिक वेन्स जो कि हमारे लीवर में से ब्लड को ले जाकर सुपीरियर वेना केवा में डालती है, और एक होती है पोर्टल वेन जो कि क्या करती है कि जो हमारे इंटेस्टाइन में से ब्लड को लाकर सीधे लीवर में वो डालती है। ओके, तो ये दो तरह की हमारे लीवर में वेन पाई जाती है और इस तरीके से ब्लड को सर्कुलेट करती है। ओके, ये जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम्स होती है वो अगर उसमें कुछ भी खराबी आ जाती है या फिर उसमें ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है हमारे लीवर में पेन देखने को मिलता है अगर ये ब्लड की सर्कुलेशन में किसी भी तरह की गड़बड़ी आती है तो। ओके, तो ऐसी कौन कौन सी कंडीशन है जिसके बारे में हम बात करते हैं। ओके, तो दोस्तों इसमें सबसे पहली कंडीशन है उसको हम कहते हैं Budd Chiari syndrome B C S. Okay, तो इसमें क्या होता है कि जो हमारी हिपेटिक वेन जो होती है वो हमारे ब्लड को सीधे इंफीरियर वेना केवा में डालती है। ओके, तो इसमें क्या होता है कि ये जो हिपेटिक वेन होते हैं वो प्रॉपर तरीके से यहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन आ जाते हैं या फिर वो हिपेटिक वेन प्रॉपर तरीके से ब्लड को इंफीरियर वेना केवा में नहीं डाल पाती है। ओके, तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो हमारा लीवर होगा वहाँ पर ब्लड का फ्लो, ब्लड होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा लीवर जो होता है वो एनलार्ज होता है और इसकी वजह से हमें यहाँ पर राइट upper quadrant में पेन देखने को मिलता है। तो इसको हम कहेंगे बर्ड चेरी सिंड्रोम। ओके, दूसरी कंडीशन के बारे में बात करते हैं तो दूसरी कंडीशन में क्या होता है कि जो हमारी पोर्टल वेन होती है, अगर पोर्टल वेन में किसी भी तरह का ऑब्स्ट्रक्शन आ जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पर ब्लड फ्लो होता है वो पूरी तरह से नहीं पहुँच पाता है और इसकी वजह से हमें यहाँ पर पेन देखने को मिलता है राइट upper quadrant में, यानी कि दाई पसली के नीचे की तरफ हमें यहाँ पर पेन देखने को मिलता है पोर्टल वेन थ्रोम्बोसिस के केस में। ओके, तो इसको हम कहते हैं पोर्टल वेन थ्रोम्बोसिस, जिसमें क्या होता है कि जो पोर्टल वेन होती है वो ऑब्स्ट्रक्टेड हो जाती है और इसकी वजह से हमें पेन देखने को मिलता है। अब तक हमने जो भी डिजीज़ के बारे में बात करी वो था लीवर से एसोसिएटेड, वो लीवर की एनाटॉमी से रिलेटेड था, लीवर की कैप्सूल्स के रिलेटेड था, लीवर के ब्लड सर्कुलेशन के रिलेटेड था। बात करते हैं लीवर के जिस नीचे आया हुआ ऑर्गन होता है जिसका नाम होता है गोल ब्लेडर। ओके, तो गोल ब्लेडर में भी किसी भी तरह का डिजीज होता है या फिर डिफॉर्मिटीज होती है तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर पेन देखने को मिलता है। तो ऐसी कौन कौन सी कंडीशन होती है जिसकी वजह से हमें यह पेन देखने को मिलता है। ओके, तो ये हो गया हमारा लीवर, यहाँ पर हो गया हमारा गोल ब्लेडर। ओके, जस्ट नीचे यहाँ पर हमारा गोल ब्लेडर सिचुएटेड होता है। ओके, तो अब हम बात करते हैं गोल ब्लेडर से एसोसिएटेड डिजीज़ के बारे में, जिसकी वजह से हमें राइट अपर quadrant में पेन होता है। ओके, सबसे पहला जो मोस्ट कॉमन कॉजेज होता है वो होता है गोल स्टोन। ओके, तो हमारे जो गोल ब्लेडर होता है अगर उसमें स्टोन प्रोड्यूस हो जाता है तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिलता है। और अगर ये जो गोल स्टोन होता है वो गोल स्टोन हमारे बाइल के जो रनिंग एरियाज होते हैं, यानी कि जो सिस्टिक डक्ट के थ्रू हमारा बाइल यहाँ से डिओडिनम में आता है और ओके ये हमारा नॉर्मल रूट होता है। अगर ये बाइल के रूट से साथ साथ अगर ये जो गोल स्टोन होता है यहाँ पर आ रहा है होता है तो इसकी वजह से भी हमें यह पेन देखने को मिल सकता है। ओके, तो ये सबसे पहला कारण हो गया गोल स्टोन। ओके, तो दूसरे कारण के बारे में तो जिसका नाम होता है कोलिसिस्टाइटिस, यानी कि हमारे गोल ब्लैडर में इन्फ्लेमेशन। ओके, तो ये जो गोल ब्लैडर में इन्फ्लेमेशन होने होता है यानी कि कोलिसिस्टाइटिस की प्रॉब्लम होती है वो दो तरीके से होती है। अगर ये गोल स्टोन की प्रेजेंस में होती है और अगर ये जो कोलिसिस्टाइटिस कोलिसिस्टाइटिस की प्रॉब्लम होती है अगर गोल स्टोन्स के एब्सेंस में होती है तो वो इसका कारण होता है किसी भी तरह का इन्फेक्शन। ओके, तो ये दो तरीके से दो तरीके से कोलिसिस्टाइटिस होती है। ओके, और ये कोलिसिस्टाइटिस होती है तब भी हमें राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिलता है। तो ये दोस्तों ये हो गया कोलिसिस्टाइटिस। अगला जो कॉजेज होता है उसका नाम है डिओडिनल अल्सर। डिओडिनल अल्सर क्या होता है कि जो हमारे सेकंड जो हमारे स्टमक यहाँ पर पूरा होता है और इस इसके साथ हमारा इंटेस्टाइन यहाँ से शुरू होता है। ओके, तो जब भी यहाँ पर क्या होता है कि डिओडिनम में अल्सर प्रोड्यूस होता है तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिलता है। बात करें लीवर और गोल ब्लैडर से एसोसिएटेड जो डिजीज़ होते हैं इसके बारे में। अब हम बात करते हैं किडनी से, किडनी के जो डिजीज़ होते हैं इसके बारे में बात करते हैं जो कि राइट अपर quadrant में पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, यहाँ पर क्या होता है कि हमारी जो राइट किडनी होती है वो जस्ट पीछे होती है हमारे लीवर के। यहाँ पर हमारा लीवर होता है। ओके, और यहाँ से हमारा सेकंड पार्ट ऑफ ड्यूोडेनम और यहाँ से हमारा पैंक्रियास शुरू होता है। ओके, तो ये जो हमारा लीवर होता है लीवर के जस्ट पीछे हमारी राइट किडनीज होती है। ओके, तो ये जो राइट किडनी होती है अगर इसमें किसी भी तरह का डिजीज़ होता है तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिलता है। ओके, तो ऐसी कौन कौन सी कंडीशन हो इसके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहली जो कंडीशन होती है उसका नाम है किडनी स्टोन। ओके, अगर राइट किडनी के राइट किडनी में हमें किडनी स्टोन है तो इसकी वजह से भी हमें यहाँ पर राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिल सकता है। ओके, ये जो दूसरी कंडीशन है किडनी से रिलेटेड वो उसका नाम होता है पाइलोनेफ्राइटिस, यानी कि हमारे जो नेफ्रॉन्स होते हैं किडनी के अंदर उसमें छोटे छोटे नेफ्रॉन्स होते हैं उसमें किसी भी तरह का इन्फेक्शन लग चुका होता है और यहाँ पर क्या होता है पस फॉर्म होने लगता है, तो इस कंडीशन को हम कहते हैं पाइलोनेफ्राइटिस। और ये पाइलोनेफ्राइटिस अगर आप किडनी में है तो इसकी वजह से भी हमें राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिल सकता है। बात करते हैं लंग्स से रिलेटेड के कौन कौन से ऐसे डिजीज़ होते हैं जिसकी वजह से हमें राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिलता है। ओके, तो ये जो लंग्स होता है, ओके, तो लंग्स भी हमारे, हम बात करते हैं राइट लंग्स के बारे में, क्योंकि यहाँ पर हम राइट अपर quadrant के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने बात करी थी कि जो right upper quadrant होता है तो यहाँ पर हमारा होता है लीवर और लीवर के जस्ट ऊपर हमारा होता है राइट लंग्स। ओके, तो लंग्स में क्या होता है कि जो हम, हमारा लंग्स होता है उसके ऊपर भी एक ट्रांसप्लांट कवरिंग होती है जिसको हम कहते हैं प्लूरा। ओके, तो ये जो प्लूरा होता है उसमें भी दो तरह के लेयर होते हैं, उसके बीच में कैविटी होती है जिसको हम कहते हैं प्लूरल कैविटी। ओके, और अगर ये प्लूरल कैविटी में किसी भी तरह का इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस होता है या फिर इन्फेक्शन हो जाता है तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये जो प्लूरा होता है वो इन्फ्लामे इन्फ्लाम्ड हो जाता है या फिर उसमें सूजन आ जाते हैं, तो इसकी वजह से भी यहाँ में यहाँ पर पेन देखने को मिल सकता है। ओके, कंडीशन हो, होती है लंग्स से रिलेटेड डिजीज़ के बारे में, वो होती है न्यूमोनिया। ओके, अगर हमारा राइट लंग में अगर न्यूमोनिया है, ओके, तो न्यूमोनिया में क्या होता है कि हमारा जो एल्वियोलाई होता है उसमें फ्लूइड भर जाता है और इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा लंग्स में सांस लेना दिक्कत हो जाता है और इस इसके एसोसिएटेड सिम्टम्स हमें देखने को मिलता है। लेकिन अगर राइट लंग में न्यूमोनिया है तो इसकी वजह से भी हमें राइट अपर quadrant में पेन देखने को मिल सकता है। ओके, तो इस वीडियो में हम बात करी कि हमारे जो इस वाले हिस्से होता है यानी कि बाई दाई दाई जो पसली होती है उसके नीचे दर्द क्यों होता है और राइट अपर quadrant में दर्द क्यों होता है, इसके कौन कौन से differential diagnosis होते हैं यानी कि कौन कौन से कारण हो सकते हैं इस वाले पेन को होने के पीछे। ओके, इसके बारे में हमने बात करी। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको किसी भी तरह से हेल्पफुल रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करना और आगे से हेल्थ नॉलेज से रिलेटेड videos देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.